हिंदी आचार्य की एजुकेशन की सीरीज़ में बच्चों आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं Calcutta University Commission 1917। तो बच्चों, ये जो Calcutta University Commission है, ये 1917 में एस्टेब्लिश किया गया था और इसका, इसको, इसका एक नाम Saddler Commission भी है। तो जो सैडलर थे, एम ई सैडलर, वो एक्चुअली वाइस चांसलर थे यूनिवर्सिटी ऑफ लीड, लीड्स के, यानी कि इंग्लैंड में एक यूनिवर्सिटी के वो वाइस चांसलर थे। उनको चेयरमैन बनाया गया था Saddler Commission का, जिसको Calcutta University Commission भी कहा जाता है। और ये जो कमीशन था, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपॉइंट किया था रिसर्च करने के लिए और रिपोर्ट करने के लिए कि जो कैलकाटा यूनिवर्सिटी के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं, जो कि यूनिवर्सिटीज़ एक्ट 1904 के बाद में एस्टेब्लिश किया जाने वाला इम्पॉर्टेंट कमीशन है। तो जो ये ख़ास तौर पर Calcutta यूनिवर्सिटी के लिए एस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन इसकी जो जो रिपोर्ट्स हैं, तो इसकी जो रिसर्च भी है वो बाकी इंडिया के कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ पर भी की गई हैं। तो ये एक होलसम रिपोर्ट है, ना कि इसको सिर्फ कैलकाटा से संबंधित ही ना समझा जाए। कैलकाटा से ही संबंधित इसमें लेजिस्लेशन बाद में आते हैं, लेकिन इसकी जो रिकमेंडेशंस हैं वो बाद में जनरलाइज की गई हैं। तो अब इसके जो चेयरमैन है वो हमने पढ़ लिया, एम ई सैडलर है, और इसके जो कमीशन के अंदर दो इंडियन मेंबर्स भी थे बच्चों, आशुतोष मुखर्जी और जियाउद्दीन अहमद, ये दो इंडियन मेंबर्स हैं इस इस कमीशन के। और ये जो कमीशन है ये पूरे आ, सभी तरह की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको इसने विजिट किया है, उनमें जाके इन्होंने सवाल जवाब रिसर्च वगैरह सब कुछ की है। पूरे सतारह मंथ तक ये सब चला है इनकी रिसर्च, और इन्होंने अपनी जो रिपोर्ट है 1919 में, 1919 में जो रिपोर्ट है वो इन्होंने सबमिट की है, जो कि पूरे तेरह वॉल्यूम्स की रिपोर्ट है। और हालांकि ये जो यूनिवर्सिटी कमीशन जो है ये कैलकाटा यूनिवर्सिटी के लिए बनाया गया था, लेकिन इन्होंने दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में जाकर भी उनकी प्रॉब्लम्स को भी स्टडी किया है और उनके लिए भी रिकमेंडेशंस हैं इसमें। तो अब एक एक करके हम रिकमेंडेशंस को पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, ये जो Calcutta University Commission या Saddler Commission है, इसने सबसे पहली चीज़ जो बोली है वो ये बोली है कि कोई भी कोई भी चेंज यूनिवर्सिटी लेवल पर नहीं लाया जा सकता, हायर एजुकेशन में नहीं लाया जा सकता, जब तक कि सेकेंडरी एजुकेशन के लेवल पर चेंजेस नहीं आते। यहाँ पर एक्चुअली फंडामेंटल चेंजेस की ज़रूरत है और उसके बाद ही हायर एजुकेशन में भी फिर चेंजेस आएंगे। तो यहाँ पर इन्होंने रिकमेंड किया सेकेंडरी एजुकेशन के बारे में इन्होंने बोला कि सीधा बच्चे जो हैं वो टेंथ क्लास करके यानी कि मैट्रिकुलेशन करके सीधा यूनिवर्सिटी लेवल की पढ़ाई जो यानी कि कॉलेजेस वगैरह में आ रहे हैं, ये स्टेप सही नहीं है। ये बच्चे छोटे हैं, इनको समझ भी नहीं है, इनको नॉलेज भी उस लेवल की नहीं है कि सीधा इनको ग्रेजुएशन की डिग्री दे दी जाए। तो उन्होंने अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको हमने कभी नहीं भूलना कि ये जो Calcutta University Commission की अगर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है वो इंटरमीडिएट कॉलेजेस की है। तो इंटरमीडिएट कॉलेजेस वो कॉलेजेस थे जो कि सेकेंडरी लेवल से ऊपर थे और कॉलेज लेवल या यूनिवर्सिटी लेवल से नीचे थे, यानी कि बीच में हैं ये जो कॉलेजेस। और इसी को बच्चों आज के टाइम पर हायर सेकेंडरी एजुकेशन कहा जाता है, ग्यारहवीं बारहवीं की एजुकेशन कहा जाता है, जो कि कॉलेज की एजुकेशन से पहले होती है और स्कूल की दसवीं की मैट्रिकुलेशन की एजुकेशन के बाद में होती है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंटरमीडिएट कॉलेजेस की बात किस कमीशन ने की? Calcutta University Commission या Saddler Commission ने इंटरमीडिएट कॉलेजेस की बात की है। और ये जो इंटरमीडिएट कॉलेजेस हैं इनका जो करिकुलम है उसमें आर्ट्स भी होगा एटसेट्रा, अलग अलग कोर्सेज होंगे। और जब बच्चे इंटरमीडिएट कॉलेजेस का जो एग्जामिनेशन कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद ही वो यूनिवर्सिटी में एंटर करने के लायक माने जाएंगे। और फिर यूनिवर्सिटीज़ में जो उनको डिग्री मिलेगी तो वो तीन साल की होगी। अगर आपने इंटरमीडिएट का कोर्स किया है दो साल का, उसके बाद आप यूनिवर्सिटी में डिग्री लेना लेने के लिए आते हो या कॉलेज में डिग्री लेने के लिए आते हो तो आपका कोर्स फिर तीन साल का होगा, यानी कि बैचलर्स डिग्री तीन साल की होगी। लेकिन वो आपको टेंथ के बाद नहीं आप कर सकते, आप इंटरमीडिएट कॉलेजेस जाएंगे। और ये जो इंटरमीडिएट कॉलेजेस हैं ये भी दो तरह की पढ़ाई करवाएंगे सभी तरह के कोर्सेज में। जो ज़्यादा बच्चे पढ़ने वाले हैं, जो ज़्यादा आगे अपना एकेडमिक्स को लेकर जाना चाहते हैं, उनके लिए ऑनर्स डिग्री होगी और आम जनरल स्टूडेंट्स के लिए पास कोर्स होगा। तो ये इसमें भी दो तरह की इन्होंने बोला है। अब बच्चों देखो, दूसरा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, पहला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि दसवीं के बाद के जो स्कूल्स हैं जिनको इंटरमीडिएट कॉलेजेस का नाम दिया गया है ये है। दूसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है Calcutta University Commission का कि board of secondary and intermediate education बनाना। बच्चों अभी हमने पढ़ा कि जो जो अभी जो 1904 का जो हमारे यूनिवर्सिटीज़ का जो एक्ट है 1904 का, इस वीडियो के पहले अभी हमने जो पढ़ा है उसमें हमने आप आपने ध्यान से एक चीज़ पढ़ी होगी कि जो दसवीं तक बच्चों को पढ़ाया जा रहा है सेकेंडरी लेवल पर, लेकिन उनके जो पेपर हैं, जो अभी हम बोर्ड के पेपर देते हैं दसवीं क्लास के, वो स्कूल्स या एक उसके लिए एक प्रॉपर बोर्ड नहीं हुआ करता था, पेपर उनके यूनिवर्सिटीज़ लिया करती थी और यूनिवर्सिटीज़ भी खुद जो है वो टीचिंग यूनिवर्सिटीज़ नहीं थी, वो केवल अफिलिएटिंग यूनिवर्सिटीज़ थी। ये हमने पढ़ लिया पिछले वीडियोस में, एक बार फिर से याद करवा दूं मैं आपको। तो अब पहली बार जो बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन बनाने की बात की जा रही है और बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन बनाने की बात की जा रही है, यानी कि जो सेकेंडरी एजुकेशन का बोर्ड होगा वही फाइनल एग्जाम लेगा। बोर्ड का एग्जाम जिसे कहा जाएगा, सेकेंडरी लेवल का जो सबसे हाईएस्ट एग्जाम होता है वो टेंथ का एग्जाम होता है और उसका एग्जाम बोर्ड लेगा जो कि सेकेंडरी एजुकेशन का बोर्ड है। इस, इसके साथ ही फिर इंटरमीडिएट एजुकेशन स्टार्ट होती है, यानी कि हायर सेकेंडरी एजुकेशन स्टार्ट होती है। तो इस एजुकेशन के लिए भी एक प्रॉपर बोर्ड बनाया जाएगा जिसको कि बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन बोला जाएगा। अब ये जो बात है board of secondary and intermediate education की, ये तो सबके ऊपर जनरलाइज हो जाती है, लेकिन Calcutta University के अंदर एक special board of for women education भी बनाने की जो बात की गई है Saddler Commission ने, ये कैलकाटा के लिए है। ठीक है बच्चों, तो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। एक तो इंटरमीडिएट कॉलेजेस की बात है कैलकट, Calcutta University Commission ने कही। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि सेकेंडरी एजुकेशन का बोर्ड होगा और इंटरमीडिएट एजुकेशन का बोर्ड होगा, दो अलग-अलग बोर्ड्स होंगे। और इस कमीशन ने यह भी बोला है कि एक ढाका यूनिवर्सिटी बनाई जानी चाहिए, क्योंकि Calcutta University के अंदर बहुत ज़्यादा मिसमैनेजमेंट थी, बर्डन बहुत ज़्यादा था। इस वजह से, बर्डन कम करने की वजह से एक अलग से एक टीचिंग यूनिवर्सिटी रिकमेंड की Calcutta University Commission 1917 ने कि एक ढाका यूनिवर्सिटी बनाई जानी चाहिए और इस वजह से ही ढाका यूनिवर्सिटी बनती है बच्चों। और ढाका यूनिवर्सिटी के बाद और भी यूनिवर्सिटीज़ बनती हैं, पटना यूनिवर्सिटी है, दिल्ली यूनिवर्सिटी है, Hyderabad university, Agra university, Lucknow university, यानी कि 1930 आते आते टोटल 30 यूनिवर्सिटीज़ टोटल इंडिया में हो चुकी थी। तो ये भी एक अलग से इम्पैक्ट कहा जा सकता है। और टीचिंग वर्क जो है वो तो हो गया, टीचिंग वर्क तो ऑलरेडी 1904 से चल रहा है, यूनिवर्सिटीज़ में स्टार्ट हो गया है। अब बात करते हैं हम जो सेनेट एंड सिंडिकेट की जो बात की गई है, जो 1902 के कमीशन ने रिकमेंड किया, 1904 के एक्ट में लागू किया गया कि एक सेनेट होगी यूनिवर्सिटी के अंदर और एक सिंडिकेट होगी। अब इसकी जगह पर यूनिवर्सिटी कोर्ट होगा और एग्जीक्यूटिव काउंसिल, यानी कि अब ये नए तरह के इंस्टीट्यूट्स हैं, यूनिवर्सिटी कोर्ट और एग्जीक्यूटिव काउंसिल। ये किसने कहे? Calcutta University Commission ने कहा है। और जो पोस्ट है, प्रोफेसर की पोस्ट है, वो भी क्रिएट करने के लिए कहा है यूनिवर्सिटी के अंदर। और एक और बोर्ड होना चाहिए यूनिवर्सिटी के अंदर स्टूडेंट वेलफेयर के लिए, जो कि स्टूडेंट्स की भलाई के लिए काम करेगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड एस्टेब्लिश किया गया 1925 में ये Saddler Commission की ही रिकमेंडेशन थी कि जो कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए यूनिवर्सिटीज़ के बीच में आपस में, तो उसके लिए Saddler Commission ने ये रिकमेंडेशन दी थी कि एक इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड होना चाहिए। तो ये एस्टेब्लिश किया गया 1925 में। तो बच्चों आप देख सकते हो कि जो Calcutta University Commission है ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये ना केवल कैलकाटा यूनिवर्सिटी के लिए बल्कि सभी यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर लागू होता है और दूसरी यूनिवर्सिटीज़ को भी ये इम्पैक्ट करता है। और इसमें इसने केवल वहाँ पर ही रिसर्च नहीं की है, वहाँ की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश नहीं की है, इसने इसकी जो रिकमेंडेशंस हैं दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी लागू होती हैं और ये दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में जाकर भी घूमे हैं इस, इस जो कमीशन के जो मेंबर्स हैं। तो अब आपको अच्छे से समझ में आ गया है इस, इस Calcutta University Commission या Saddler Commission की सबसे इंपॉर्टेंट दो चीज़ें आप कभी मत भूलिएगा, जो इंटरमीडिएट और सेकेंडरी बोर्ड वाली जो बात है, और दसवीं के बाद और कॉलेज की पढ़ाई करने से पहले के बीच की जो पढ़ाई की बात है, ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Saddler Commission के 1917। तो बच्चों आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई है Calcutta University Commission के लिए। तो पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अ, आपको कैसा ये वीडियो लगा मुझे बताइए ज़रूर कमेंट करके। हिंदी आचार्य।